Hello students, welcome to my youtube channel Aim on target. Friends, आज हम लोग करने वाले हैं Chemistry का Model set, ठीक है, Model set Chemistry का करने वाले हैं। और ये आपका जो फाइनल एग्जाम है 2023 का इंटर, जो 1 तारीख से लेकर 11 तारीख तक चलने वाला है, ठीक है। और आपको जानकारी के लिए हम बता दें कि हमारे इस चैनल पर क्लास 9 से लेकर Class 12 तक की पढ़ाई बिल्कुल मुफ्त में होती है। साथ ही आपके ये जो Model Paper कराए जाएंगे 1 से लेकर 10 तक है, लेकिन मैं सबसे पहले आपको 5-5 Model Paper सभी विषय का दे रहा हूं। अगर आप साइंस बैकग्राउंड से होंगे तो आपका पीसीएम होगा या पीसीबी होगा, यानी फिजिक्स Chemistry मैथ होगा या फिजिक्स Chemistry और बायोलॉजी होगा। और मैथ अगर वाले जो लड़के हैं उनके लिए भी घबराना नहीं है, और बायोलॉजी का भी अलग से, सबका मतलब अलग से प्रत्येक विषय का 5-5 कम से कम, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, कम से कम 5-5 Model set अपलोड होगा। और एक दिन में 2 वीडियो आएगा, जिसमें एक तो आपका होगा और एक आर्ट्स वालों का होगा। अब कॉमर्स वाले बोलेंगे सर हमारा कहाँ गया, तो देखिए कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जो कॉमन होंगे सब में, जैसे इंग्लिश है तो सभी लिए होंगे, हिंदी है तो सभी लिए होंगे, ठीक है। तो निश्चिंत रहिए, वीडियो सबको प्रोवाइड किया जाएगा और सबका जो जो सब्जेक्ट है उसका वीडियो प्रोवाइड आपको परीक्षा से पहले तक दे दिया जाएगा। इसके लिए आपको घबराना नहीं है। उसके लिए आपको करना क्या है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जैसे ही वीडियो अपलोड हो मेरे भाई तुरंत नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, नहीं तो समय नहीं है अब, ठीक है। आपको भी ये बात पता है कि कितना समय है और कितना नहीं, तो ईमानदारी से लग जाइए। जो तरीका हम बताएंगे कि कैसे किस चीज़ को करना है उस पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और आप लोगों का टाइमिंग लगभग, आप लोग बस बेल आइकन को ऑन रखिएगा, वीडियो जब अपलोड होगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और इसकी जानकारी आपको टेलीग्राम और फेसबुक में दे दी जाएगी। मतलब अगर अभी तक आप टेलीग्राम को या Facebook group को ज्वाइन नहीं किए हैं तो रिक्वेस्ट है मेरा, सारी सूचना हम वहीं पे भेजते हैं, आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, कि क्लास कब से आएगा, अगला दिन कौन सा सब्जेक्ट होगा, इससे सारे रिलेटेड क्वेश्चंस सब आपके जो जो होंगे वो सब उसी में भेज दिए जाएंगे। आइए सेट नंबर 1 Chemistry का, ठीक है, ये मिसप्रिंट है, थोड़ा इस पर ध्यान मत दीजिएगा। Chemistry में इस वीडियो में हम लोग ऑब्जेक्टिव करेंगे और साथ ही ध्यान रखिएगा सब्जेक्टिव भी हम करवाएंगे। अब बहुत लड़के बोलेंगे सर सब्जेक्टिव का तो नोट्स हम ऑलरेडी बनाए हैं, कोचिंग में पढ़े हैं, ट्यूशन में पढ़े हैं, ठीक है। हम क्वेश्चन दिखाएंगे आपको कि इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। वैसे क्वेश्चन के साथ आंसर भी यहाँ पे आपको शो कराया जाएगा, लेकिन आपको 76 जगह से नहीं पढ़ना है।
जो क्वेश्चन हम दिखाएंगे उस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लीजिएगा या नोट कीजिएगा, जैसे भी आपको सुविधा हो, और अपने नोट्स में उसको टिक करके बस याद कर लेना है। आइए पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव कर लेते हैं। 28 ऑब्जेक्टिव हम करवाएंगे, याद रखिएगा 28 क्वेश्चन। अब आपका आता है 35, ठीक है, लेकिन 28 यहाँ पे हम करवाएंगे और वो भी पूरे कंसेप्ट के साथ, जहाँ तक पॉसिबल होगा पूरे अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 1 है, ए और बी तत्वों से बने एक यौगिक का संरचना। क्वेश्चन दोनों भाषा में है, आराम से पढ़िएगा। क्रिस्टलीकृत है यानी क्रिस्टलाइजेशन, इसमें एक घन के कोने पर वायु तत्व के परमाणु फलक केंद्र पर अवस्थित है, तो इस यौगिक का सूत्र क्या होगा। क्वेश्चन हम हिंदी में पढ़ने के बाद इंग्लिश में भी एक दो पढ़ दे रहे हैं, लेकिन सब क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ज़्यादा समय लग जाएगा। देखिए, the structure of a compound made of element A and B is crystallized. A the atom A is situated at the corner and the atom B is situated at the centre of each face, ठीक है, ऑफ ए क्यूब। क्यूब है, आकार याद रखिएगा क्यूब, ठीक है, क्यूब एकदम बराबर। What is the formula of the compound, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा अब आपको यहाँ पे बताना है, ठीक। तो इस प्रश्न का सही जवाब देखिए, ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो अच्छे से समझ के करना है कि किस तरह का शेप है, कोन है तो क्या होगा, क्यूबाइड है तो क्या होगा, स्क्वायर है तो क्या होगा। तो पहला हो जाएगा option number A, A B three, ठीक है, आराम से इसको कर लीजिएगा। आइए, किसका क्वथनांक एक वायुमंडलीय दाब पर सबसे अधिक होता है? Which has maximum boiling point at one atmospheric pressure. इसे वन ए टी एम भी लिखा हुआ आपको आ जाएगा, ए टी एम ऐसे करके। तो राइट आंसर होगा option number B. Okay, next, थोड़ा फास्ट हम लोग करेंगे क्योंकि ऑब्जेक्टिव के बाद सब्जेक्टिव भी हम करवाएंगे। फराडे के विद्युत विच्छेदन का द्वितीय नियम किस, किससे संबंधित है? यानी फराडे लॉ है जो सेकेंड, वो electrolysis is related to which, with velocity of positive ions, with atomic number, with atoms of positive ions, या option number D with equivalent weight of electrolyte. आराम से क्वेश्चन को पढ़ना है, समझना है, उसके बाद करना है। दोनों भाषा में क्वेश्चन है। तीन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। हीलियम का मुख्य स्रोत क्या है? रेडियम है, मोनाजाइट है, हवा है या जल है? हीलियम, देखिए हीलियम ध्यान से पहले पढ़ के उसके बाद आंसर करना है। Question number four, right answer is B. Okay, next, N I C O four, ठीक है, ये होल थ्राइस है, ब्रैकेट में है तो होल फोर है, होल टेट्रा इसको बोलते हैं। अगर पावर चार है तो उसे टेट्रा। निकेल के ऑक्सीकरण संख्या क्या होगा, मतलब ऑक्सीडेशन नंबर पूछा है यहाँ पे। याद रखिएगा कुछ ऐसे एलिमेंट हैं जिसका ऑक्सीडेशन नंबर आपको अगर निकालने आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो सीख लीजिए क्योंकि क्वेश्चन रहते हैं। तो पाँच का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी।
आइए सिक्स नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन हाइड्रोजन बंधन नहीं बनाता है? मतलब कौन ऐसा इसमें चारों ऑप्शन में से है जो हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग नहीं करता है? तो सिक्स का हो जाएगा एच सी एल, ठीक है, ये हाइड्रोजन एक प्लस एक माइनस, पता है ना, H plus C L minus. आइए सात नंबर क्वेश्चन, अल्कीन, ठीक है, का सूत्र, सामान्य सूत्र। अब आपको पता है कि तीन होता है, अल्केन, अल्कीन और अल्काइन, तीनों का आपको देख लेना है। तो सेवन नंबर क्वेश्चन, अल्कीन हो गया ये, अल्केन हो गया ये प्लस टू, और अल्काइन हो गया A L K I N E, ठीक है, वाई एन ई, ठीक। तीनों देख लीजिएगा, अल्कीन में C N H two N होता है, अल्केन यानी plus C N H two N plus two, किसका? अल्केन का। अल्काइन का A L K Y N E S जो होता है वो होता है C N H two N minus two. तीनों में से एक क्वेश्चन फिक्स हर साल रहता है। आठ नंबर क्वेश्चन, इनमें किसमें आइसोप्रीन इकाई है? ठीक है, isoprene monomer is present in which one of the following? तो right answer is option number A, प्राकृतिक रबड़, ठीक है, नेचुरल फाइबर, आइसोप्रीन। आइए nine number question, calcium formate का श्रवण करने पर प्राप्त होता है, यानी डिस्टिलेशन। थोड़ा हिंदी में अगर आपको समस्या होगा कभी तो उसका इंग्लिश वर्जन भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो नाइन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सॉरी, यहाँ पे थोड़ा ऑप्शन इधर उधर दिया है, बी एच सी एच ओ। दस नंबर क्वेश्चन, किसकी प्रतिक्रिया के लिए दर स्थिरांक का इकाई मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड है, प्रतिक्रिया की कोटि क्या होगी? यानी इंग्लिश में the unit for rate constant of a reaction is mole L minus one second minus one, the order of the reaction is. Right answer option number A zero. Cell प्रतिक्रिया स्वतः होती है जब, ठीक, क्या होगा इसमें? निगेटिव। क्वेश्चन को आराम से पढ़ते रहिएगा, समझते रहिएगा। तो ग्यारह number question option number B. Okay next, कोहरा कौन सा, कोहरा जो आप लोग देखते हैं बादल में कोहरा होता है, वो कौन सा कोलाइडल सिस्टम है? तो आपको ये तो बहुत इजी क्वेश्चन पूछ दिया, द्रव में गैस। नेक्स्ट, इनमें कौन प्रतिचुंबकीय है? ऑप्शन देखिए आराम से, सी ओ टू प्लस यानी दो चार्ज है उस पर, N I two plus, C U two plus या जेड एन टू प्लस।
राइट आंसर हो जाएगा Z N two plus, diamagnetic, ठीक है। भूरे वलय संकुलन, पूरा इसको पढ़िए आराम से। में एफ ई का ऑक्सीकरण अवस्था क्या है, देखिए सूत्र दे दिया है, ऑक्सीडेशन नंबर जो है उसका पूछ दिया है। तो right answer is option number A plus one होगा। अमोनिया को शुष्क किया जाता है, मतलब अमोनिया इज ड्राइड फ्रॉम किसमें से, anhydrous C S C L two, C A O, conc यानी कॉन्सेंट्रेटेड, ठीक है, ये कॉन्सेंट्रेटेड को शॉर्ट फॉर्म में कॉन्क लिखा जाता है, एच टू एस ओ फोर या P V P four O ten. पंद्रह नंबर क्वेश्चन, इसी लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आएगा। और अभी तक अगर लाइक नहीं किए हैं तो कर दीजिएगा, क्योंकि हमको भी अच्छा लगता है कि जो लड़के पढ़ते हैं भाई मेरा सपोर्ट करते हैं, और शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन है, दोनों लैंग्वेज के मीडियम के लड़कों को आराम से पढ़ने में सहूलियत होगी। तो सही होगा conc H two S O four, H two S O sulphuric acid का फॉर्मूला है, याद रखिएगा। विटामिन सी है क्या, मेलिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल, पैरासीटामोल या लैक्टिक अम्ल। तो आपको पता है विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। ये खट्टे चीज़ों में भी प्राप्त किया जाता है, जैसे नींबू है, आंवला है। तो देख लीजिए कुछ को सब क्वेश्चन टफ ही नहीं आते हैं, बहुत क्वेश्चन इजी भी आते हैं। सत्रह number question, one degree, two degree, three degree alcohol के बीच अंतर दिखाया जाता है किस चीज़ से? ऑप्शन को पढ़िए, गेस कीजिए। तो देखिए मैं एक ट्रिक आपको बता रहा हूं कि जिस क्वेश्चन में ऑप्शन डी में ऑल दिया होगा, 80% ऐसे प्रश्न हैं जिनमें यही ऑप्शन सही हो जाता है, लेकिन ध्यान रखिएगा 80% क्वेश्चन में अगर वो क्वेश्चन आपको आ रहा है तो आराम से पहले पढ़िएगा, चेक कीजिएगा, उसके बाद लगाइएगा। अग-, लेकिन अगर आपको नहीं पता है, ऑप्शन डी में सभी दिया है यानी ऑल ऑफ द अबव या ऑल ऑफ दी, तो उसको टिक करके आगे बढ़ जाइएगा। 80% केस में वही होता है। 18 नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सबसे अधिक क्षारीय है यानी अल्कलीन? ऑप्शन आपके सामने है, पढ़िए आराम से। तो राइट आंसर हो जाएगा N H three N H two. देखिए यहाँ हिंदी वाला में थोड़ा इधर उधर लिखता है, इंग्लिश वाला टर्म इसीलिए हम बोलते हैं कि थोड़ा देख लिया कीजिएगा आप लोग भी। सोडियम सल्फेट का जलीय घोल में अक्रिय इलेक्ट्रोड, ठीक है, का उपयोग कर विद्युत विच्छेदन किया जाता है, तो कैथोड और एनोड पर क्या प्राप्त होगा? ठीक है, कैथोड और एनोड पर कौन सा एलिमेंट जो है वो प्राप्त होगा, ये पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 19 में। तो आप लोग पढ़े होंगे, एनसीईआरटी से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस है, सभी बुक से ही हैं। तो एच टू यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, कैथोड पे क्या हो जाएगा हाइड्रोजन, ये हो जाएगा एनोड पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी प्रतिक्रिया का अर्धजीव यानी हाफ लाइफ काल अभिकारक के आरंभिक सांद्रण के व्युत्क्रमानुपाती यानी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो प्रतिक्रिया कोटि क्या होगी, यानी द ऑर्डर ऑफ रिएक्शन पूछा है।
तो 20 नंबर क्वेश्चन सही जवाब ऑप्शन नंबर सी कहाँ है, यहाँ दो हो जाएगा। कौन एंजाइम ग्लूकोज को अल्कोहल में परिवर्तित करता है? बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक, जाइमेज। नेक्स्ट, बेंजीन में NH2 समूह है कौन सा? आराम से पढ़िए, बेंजीन पूछा है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। जितने भी समूह हैं उसको अच्छे से पढ़ लेना है। Ketone group, aldehyde group, carboxylic group, hydroxide group, सब ग्रुप को पढ़ लीजिएगा क्या उसका साइन होता है और उससे रिलेटेड जो भी ऑब्जेक्टिव है। देखिए ऑब्जेक्टिव बहुत बड़ा बड़ा नहीं पूछता है, छोटा छोटा ही पूछता है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑर्थो पारा डायरेक्टिंग। ओके, और अधिक से अधिक मैं रिक्वेस्ट आपसे यही कर रहा हूँ कि शेयर कीजिए, कम समय है, हम आपके लिए खड़े हैं, आप भी थोड़ा सा हेल्प कीजिए। ज़्यादा करना क्या है, अपने सभी दोस्तों को भेज दीजिए, ठीक है, सेंड कर देंगे इसको तो सभी लोग पढ़ लेंगे। आइए, अल्कोहल के एस्ट्रिफिकेशन ऑफ अल्कोहल इज क्रम पूछा है। देखिए सामने है, गेस कीजिए कि इसका सही जवाब क्या हो सकता है। पढ़ लेंगे तो हम तुरंत पाँच सेकंड का समय देंगे, उसके बाद ऑप्शन को टिक करेंगे, उसके अनुसार आप लोग मिला लीजिएगा कि आपका सही हो रहा था कि नहीं। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। आइए, सामान्य ताप पर दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन, देखो बहुत इजी पूछा है, एनटीपी यानी आपको पता ही है सामान्य ताप पे जो वॉल्यूम है वो कितना होता है, 24 का 22.4 लीटर। आइए, कौन ताप द्वारा प्रवाहित नहीं होता है? Which one of is not affected by temperature, normality, molality, morality या फॉर्मेलिटी? तो ऑप्शन नंबर बी मोललता यानी मोलालिटी। आयरन के निष्कर्षण में उत्पन्न धातु मल क्या है, यानी in the extraction of iron produced slag is. Iron पूछा है, याद रखिएगा, हड़बड़ा के गड़बड़ाना नहीं है। ऑप्शन नंबर डी। लेंथेनॉइड संकुचन का अर्थ क्या है? लेंथेनॉइड और एक्टेनॉइड आप लोग पढ़े ही होंगे पीरियोडिक टेबल में, जो नीचे वाला लिखा रहता है लेंथेनॉइड और एक्टेनॉइड, उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो यह होता है आयनिक त्रिज्या में कमी, ठीक है। इंग्लिश में भी टर्म देख लीजिए, the meaning of lanthanoid contraction is decrease in ionic radius. आइए, ईथर की उपस्थिति में, ठीक है, इंग्लिश वाले लड़के पढ़ते रहेंगे, घबराना नहीं है, दोनों भाषा में क्वेश्चन है तो दोनों आराम से पढ़ सकते हैं। ईथर की उपस्थिति में एल्काइड हैलाइड तथा सोडियम धातु के बीच प्रतिक्रिया क्या कहलाती है? ये सीधे परिभाषा पूछा है, यानी डेफिनेशन।
तो जितना भी परिभाषा होगा छोटा छोटा सबको याद कर लीजिएगा, परिभाषा से दो तीन क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाता है। तो 28 number question option number A, ठीक है, वुड्स रिएक्शन। तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव हम लोगों का कंप्लीट हुआ। जो लेवल आप देखे हैं ऑब्जेक्टिव का सेम यही है। अब हम आपको क्वेश्चन दिखाएंगे सब्जेक्टिव का, शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन, आंसर भी होगा, लेकिन मैं फिर से बोल रहा हूँ कि आपको जो आप नोट्स लिखे होंगे उसी में बस इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, क्योंकि 10 जगह लिखेंगे तो आपको डिस्टर्ब होगा। देखिए वेरी शॉर्ट 2 नंबर का जो आता है, एक्सप्लेन रोल्स लॉ और how is Raoult's law is special condition of Henry's law, अंतर पूछ दिया है, ठीक। ये यहाँ पे तो इंग्लिश और हिंदी दोनों में क्वेश्चन है और आंसर भी है, लेकिन आपको जो भी आप जैसे ये न्यूमेरिकल है तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग। 18 ग्राम ग्लूकोज के 178.2 ग्राम जल के साथ मिलाया जाता है, तो इस विलयन में जल का 110 डिग्री पर वाष्प दाब क्या होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आंसर भी है, लेकिन अगर हम आपको आंसर दिखाएंगे तो आप इसी को छाप देंगे। आप परीक्षा में अगर थोड़ा सा इधर उधर क्वेश्चन का लेवल कर दिया या डाटा चेंज कर दिया तो फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, इसीलिए बनाना सीखिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 के बाद क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं। देखिए विद्युत विच्छेदन द्वारा धातुकरण के शुद्धि धातुओं को शुद्धिकरण कैसे किया जाता है, यानी how melts purified by electrolytic method. यहाँ पे ये जो आंसर लिखा हुआ है मेरे पास तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, लेकिन हम आप लोगों को भेजेंगे नहीं, आप लोग खुद इसको मेहनत कीजिए। लेकिन अगर आप लोग ज़्यादा जिद करेंगे कि नहीं सर नोट्स वोट्स नहीं बनाए हैं, या जो लड़के नोट्स नहीं बनाए हैं उनको हम मजबूरन अब हमको टेलीग्राम ग्रुप में ये भेजना पड़ेगा। लेकिन अगर आप लोग कहेंगे तब, अपने मन से नहीं। हम फिर से बोल रहे हैं, सभी का सभी लड़का नोट्स कोचिंग में पढ़ा होगा, वहाँ ये सब चीज़ें ऑलरेडी होंगी, बस उसी पे जाके क्वेश्चन पे इसको इम्पोर्टेंट कर लीजिए। 10 जगह से पढ़ने से बेहतर है एक ही जगह चीज़ों को नोट करके आराम से पढ़ ले। आइए, अंतर हेलोजन यौगिक क्या है, बी आर एफ थ्री का संरचना ज्ञात करें, यानी what are the inter halogen compound, determine the structure of B R F three, ठीक है। क्वेश्चन सामने है, स्क्रीनशॉट लेके अपने तैयार कर लीजिए बस। सर ये दीजिए, सर वो दीजिए, परीक्षा नज़दीक है दे देंगे, उधर का नोट्स छोड़ के लगोगे इधर का पढ़ने। 1 degree, 2 degree, 3 degree alcohol का लुकास परीक्षण से कैसे किया जाता है, लुकास टेस्ट होता है एक प्रकार का। आप सेपरेट कैसे करेंगे अल्कोहल का जो 1 डिग्री होता है, 2 डिग्री, 3 डिग्री, उसको कैसे आप सेपरेट करेंगे, यही ये क्वेश्चन में पूछा है। तो लुकास टेस्ट के बारे में बताना है आपको और रिएक्शन के साथ समझाइएगा। आइए डिफ्रेंशिएट, एसिटल्डिहाइड और कीटोन। उसके बाद देखिए ये दो पूछा है ना, कुछ करना नहीं है। देखिए एसिटल्डिहाइड का सूत्र लिखा है, कीटोन का सूत्र लिखा है। एल्कोहल से प्रतिक्रिया करता है और ये एल्कोहल से प्रतिक्रिया नहीं करता है। स्क्रीनशॉट देखिए यहाँ पे आपको चार हम दिखा दिए हिंदी वालों का। अब इंग्लिश वाला बोलेगा कि सर उसी उन्हीं लोगों को केवल देखिएगा, अरे भाई तुम लोगों का भी आ जाएगा। देखो दो नंबर का जो क्वेश्चन है भाई, साफ सुथरा स्पष्ट बात हम करते हैं। जो दो नंबर का क्वेश्चन है उसको किसी भी तरह से चालीस शब्द में घींच घाच के लिख देना। अंतर पूछे दो नंबर का है तो तीन गो अंतर लिखना कम से कम, तो अभी पूरा नंबर मिलेगा, नहीं तो फिर अब बाद में गरियाना बिहार बोर्ड को अपने किस्मत को। फिनॉल, फिनॉल जो है अल्कोहल में अंतर पूछा है, कम से कम तीन। देखो यहाँ पे model paper में भी जब जारी किया है तो बताया है कि जब दो नंबर का क्वेश्चन है तो अंतर पूछे तो कम से कम तीन दर्शाइए। देखिए ये एसिटल्डिहाइड कीटोन, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, स्टाक स्टाक। चलिए फिनॉल और अल्कोहल अंतर लीजिए स्क्रीनशॉट जल्दी जल्दी। और शेयर आप लोग किया कीजिए, शेयर नहीं करते हैं बीच में क्लास हम रोक देंगे बिना कुछ बोले, फिर आप लोग गाली दीजिए चाहे कुछ भी कीजिए, हमको फर्क नहीं पड़ेगा। आइए फास्ट करते हैं हम लोग थोड़ा। दो सौ अंठानवे के पर अभिक्रिया के साथ साम्य स्थिरांक क्या होगा, Equilibrium constant of the following reaction. इसको रिएक्शन को स्क्रीनशॉट खींचिए और सॉल्व कीजिएगा अब आप लोग। आइए अगला क्वेश्चन है, समांगी एवं विषमांगी उत्प्रेरण, ठीक है, उत्प्रेरण से क्या समझते हैं, यानी what are the homogeneous and heterogeneous catalyst, ठीक है, उत्प्रेषण भी कहीं कहीं लिखा होता है तो घबराना नहीं है। रिएक्शन के साथ लिखिएगा अगर आप पूरा नंबर चाहते हैं तो परीक्षा में। आइए नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, ये पूरा दे दिया है टर्म, इसका आईयूपीएसी नाम लिखना है कि कौन सा है, ठीक। अब यहाँ पे तो हम आपको दिखा दे रहे हैं, इसीलिए आप लोग थोड़ा आंसर, हम क्वेश्चन दिखा रहे हैं कि इस तरह का सब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है। पोटेशियम परमैंगनेट ऑक्सीकारक है, इसको बताइए कैसे, यानी potassium permanganate is oxidising agent, explain. और जैसे एक्सप्लेन लिखे तो 40 से 50 शब्द में लिखना, तो अभी भरपूर नंबर मिलेगा। आइए 10 हो गया, अब हम लोग लॉन्ग पे चलते हैं, 10 ही क्वेश्चन देंगे एक वीडियो में। दीर्घ पे आइए, दीर्घ लॉन्ग क्वेश्चन 5 नंबर, ठीक है, 5 नंबर का क्वेश्चन है ये। 5 नंबर के जितने भी क्वेश्चन हैं सबको ध्यान से सुन लीजिए। 120 से 150 शब्द में आंसर लिखना है, कैसे लिखना है उस पर एक अलग सेपरेट वीडियो हम लाएंगे, घबराना बिल्कुल नहीं है। पहले जो क्वेश्चन दिखाए हैं उसी लेवल से तैयारी कीजिए, उसी के अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए। आइए ठोस पदार्थ के चुंबकत्व गुण से आप क्या समझते हैं, यानी what do you mean by magnetic property of solid substance. हम भी इंग्लिश मीडियम से ही पढ़े हैं, लेकिन हिंदी में पढ़ाने में या कभी-कभी बोलने में थोड़ा इधर उधर हो जाता है, लेकिन इसीलिए क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में है, थोड़ा बहुत इधर उधर बाई चांस कभी हो तो आप लोग समझ जाइएगा। एक्सप्लेन करना है दूसरे में पारामैग्नेटिज्म, एंटी फेरोमैग्नेटिज्म, फे, फेरो फेरीमैग्नेटिज्म और डाईमैग्नेटिज्म, चारों को पूरे अच्छे से व्याख्या के साथ बताना है। अब देखिए ये तीस तीस शब्द में लिख दिए तो तीन चौके बारह यानी एक सौ बीस शब्द ये हो गया। इसको भी बता दीजिए लगभग तीस शब्द में, तो हो गया आपका डेढ़ सौ शब्द। अब लीजिए पूरा फुल में फुल नंबर। आइए और देखते हैं आगे कौन सा क्वेश्चन है। देखिए किसी डैनियल सेल के विभव का मान ज्ञात करें ने के लिए नेस्टर्ड समीकरण को दर्शाएं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसी के अनुसार आप पाँच नंबर का क्वेश्चन तैयार कर लीजिए, सबसे बेस्ट तरीका। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा दिया हुआ है। आइए निम्न निम्नांकित को परिवर्तित करें, कन्वर्ट करना है एसीटोन को एथाइल अल्कोहल से, प्रोपेनिक एसिड को इथाइल ब्रोमाइड से। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका आराम से, एस एस यानी स्क्रीनशॉट। तो रहने देते हैं आज इतना ही, नहीं तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा आप लोगों के लिए भी, और बोलेंगे कि सर एक ही दिन में टॉप कराइएगा कहा ना भाई, एक ही दिन में टॉप कराने वाला काम नहीं। ठीक, अब यहाँ पे हम आपको बता दें कि यहीं पे रहने देते हैं, जो भी क्वेश्चन देखे हैं आप उसी लेवल से तैयारी कीजिएगा, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो चाहे वो सब्जेक्टिव हो। ठीक, और अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मॉडल पेपर नंबर टू में मिलने वाले हैं। तो क्लास कैसा लगा कमेंट में बताइएगा, और क्या आपको कमी है, क्या चाहते हैं वो भी कमेंट में आप बता सकते हैं। साथ ही टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम तीनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जुड़िए। कोई समस्या हो इंस्टा पे हमसे संपर्क करके बात कर सकते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए क्वेश्चंस को सॉल्व करने का, और रिवीजन विशेषकर, रिवाइज रिवाइज एंड रिवाइज बार बार बोल रहे हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बहुत गलत किए हैं, बहुत ज़्यादा गलत कर के रेडी हो जाइए, जब वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।